दिल्ली के सरकारी स्कूलों में नर्सरी से पांचवी क्लास तक के बच्चों की सर्दियों की छुट्टियां घोषित कर दी गई हैं। जी हां, दिल्ली सरकार ने इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया है। सरकार के आदेश के अनुसार 1 जनवरी से 15 जनवरी तक नर्सरी से पांचवी क्लास तक के बच्चों की सर्दियों की छुट्टियां रहेंगी। हालांकि दिल्ली में नर्सरी से पांचवी क्लास के बच्चों के लिए स्कूल अभी भी बंद ही हैं, लेकिन राजधानी दिल्ली में कोविड 19 पॉजिटिविटी रेट शनिवार यानी कि 25 दिसंबर को शून्य दशमलव चार तीन फीसदी दर्ज किया गया। ऐसे में यदि संक्रमण के मामले काबू में नहीं आते तो जल्द ही स्कूलों पर फिर से ताले लग सकते हैं। प्रशासन का निर्देश है कि कोरोना पॉजिटिविटी रेट अगर दो दिन तक बना रहा ज्यादा तो फौरन कोविड 19 सुरक्षा प्रोटोकॉल को लागू कर दिया जाएगा, जिसके तहत स्कूल कॉलेज फिर से बंद हो सकते हैं। आपको बता दें कि राजधानी में कोविड 19 पॉजिटिविटी रेट शनिवार यानी कि 25 दिसंबर को शून्य दशमलव चार तीन फीसदी दर्ज किया गया था। ऐसे में यदि संक्रमण के मामले काबू में नहीं आते हैं तो जल्द ही स्कूलों पर फिर से ताले लग सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि दिल्ली में सीनियर क्लासेस के लिए स्कूल 18 दिसंबर से ही खुल चुके थे। पहले कोरोना और फिर वायु प्रदूषण के चलते स्कूल फिर बंद कर दिए गए थे और अब फिर से कोरोना का खतरा और बढ़ रहा है, जिसे देखते हुए स्कूलों को फिर बंद करने का निर्देश जल्द जारी किया जा सकता है। ऐसे में दिल्ली में पॉजिटिविटी रेट बढ़ते ही स्कूल बंद होने के साथ साथ अन्य प्रतिबंध जैसे कि स्विमिंग पूल में प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, थिएटर में फिर से कुछ फीसदी क्षमता के साथ लोगों को जाने की इजाजत होगी और इसके अलावा भी तमाम प्रतिबंध लग सकते हैं।